अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजे मेरे चैनल नरूज ओट ब्लोग को और साथ में बेला आइकन का भी बटन दबा दीजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले बोचे मैं युही रोजान आटोमबाइस एक्टर से जुड़ी न्यूज, रिव्यू, स्टेस ट्राइब्स, वाकरोंज, कमपैरेज और असेसरीज आपसे साजा करते रहता हूं तो चले दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं दोस्तों, अगस्ट 2019 में रेनो ने इंडिया में अपनी सबसे सस्ती MPP रेनो ट्राइबर को लाँज किया है जिसे कस्टमर्स का काफी अच्छा कासा यहां पे रिस्पांस मिल रहा है दोस्तों और लाँज से अब तक इसकी टोटल 20,000 यूनिट की विक्री हो चुकी है जार रही है आटमेटिक ट्रांस्मिशन के शाथ और वो भी आज दोस्तों यानि 10 जैन्वरी 2020 को और कंपनी को यह उमीद है दोस्तों की आटमेटिक वेरियंट को वैसे ही सपलता मिलेगी जैसे की मैन्वल ट्रांस्मिशन को मिली थी जल यह बात करते हैं रेनो ट्राइवर के आटमेटिक वेरियंट में क्या कुछ नया रहने वाला है दोस्तों इसमें सेम वन लीटर का डियोल वीविटी सिस्टम वाला थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन दिया गया है जो कि 72 BHP की पावर 6250RPM पे और 96NM का पीक टॉक जनरिर करता है 3500RPM पे और यह अभी कंफर्म नहीं है कि भी यह BS4 है या BS6 जहां तक ट्रांस्मिशन की बात करें तो रेनो ट्राइवर आटमेटिक में कंपनी ने 5-speed AMT गेर बॉक्स उपलब्त कराया है और रेनो ट्राइवर के टॉप इन वेरेंट आरेक्स जेट में 15 इंच के अलोई वील एविल करेंगे इसके अलाबा रेनो ट्राइवर के आटमेटिक वेरेंट में आपको मिलने वाले है पुस स्टार्ट स्टॉप बटन जैसे कि आप यहां पे देख पारे हो दोस्तों और इसके अलाबा रेनो ट्राइवर में 8 इंच का टच स्क्रीन इंपोट हेंडमेंट सिस्टम दिया गया है जो की सपोर्ट करता है Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth Connectivity, Navigation, Radio FM, USB and Aux Go सेप्टी फीचर के अगर हम बात करें तो इसके टॉप इंच वेरेंट रेक चेट आटमेटिक में आपको मिलने वाले है आपको 50-50 स्प्लिट हो जाते हैं और जिसे आप रिमूब भी कर सकते हैं और पूटी स्पेस को आप यहां पे बढ़ा भी सकते हैं जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हो यह बिल्कुल Agitives रहने वाले हैं इसमें कोई changes आपको दिखने वाले नहीं है आटमेटिक वेरेंट में रेनो ट्राइवर के rear seats के passengers के लिए AC vents route mounted दिये गए हैं जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हो seat 20 लीटर का boot space मिल जाता है अगर आप 7 seat उज़ करते हैं तो आपको मिलने वाला है दोस्तो 84 लीटर का boot space रेनो ट्राइवर EMT वेरेंट के अगर हम माईलेज की बात करें तो 21 KMP की माईलेज दे देगे हैं दोस्तों और वही अगर हम इसकी expected pricing की बात करें रेनो ट्राइवर RXZ EMT की तो रहने वाली है दोस्तों 7 लाक एक्शो रोम दिल ली यह थी दोस्तों लेटेस्ट अपडेट रेनो की 7 सीटर MPP रेनो ट्राइवर के आटोमेटिक वेरेंट से जुड़ी जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा दोस्तों और एक लाइक दो बनता है दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब किये बगार बिल्कुल मत जाएगा दोस्तों क्योंकि मैं यह ही रोजाना आटोमोबाई सेक्टर से जुड़ी न्यूज, रिव्यूज, टेस्ट्राइब, वाकराउंज, कमपैरिजन, असेसरीज आपसे साज करता है रहता है तो चले दोस्तों आज के लिए बस कितना ही मिलते एक नए वीडियो पर तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जैहित